Hey guys, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे, हम भी बहुत अच्छे हैं।
मैं हूँ रानिया, और आप देख रहे हैं Hindustani Couple Reaction।
मैं हूँ रोहन,
तो हम आ गए हैं आप लोगों के लिए एक न्यू वीडियो लेकर और उस वीडियो का टाइटल है Roje se paida hua vrat Aniruddhacharya ji versus doctor Zakir Naik। तो देखते हैं ये वीडियो कैसे होने वाली है। आप लोग भी इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना।
यस गाइस, देखते हैं कि पंडित जी का क्या रिप्लाई रहता है इस पे, उसका डॉक्टर zakir naik सर का रिप्लाई देखेंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहता है। तो स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट के।
तो चलिए देखते हैं इसे बिना टाइम ज़ाया करते हुए, चलिए देखते हैं।
राधे राधे। अ, पहले तो मैं आपकी थोड़ी सी तारीफ करता हूँ, मतलब आप बहुत ही ज़्यादा माइंडेड हो और मतलब तो आप देशभक्ति की बातें करते हो ना, मैं टीवी में आपको देखा है रोंगटे खड़े हो जाते हैं, मतलब सच में ही तब आप देशभक्ति की बातें करते हो। मैं, मेरे अंदर है देशभक्ति बहुत ज़्यादा, पर तब आपके मैंने तब देखा आपके भगवत कथा फैन हो गया था मैं सच में। तो मेरा क्वेश्चन यहाँ पे ये था कि, अ, मेरे एक फ्रेंड है, तो मैं व्रत करता हूँ, बट तब मैंने उनको कहा ना कि व्रत करा करो, तो उन्होंने बोला क्या कर, जरूरत क्या है, भगवान थोड़ी बोलते हैं भूखा रहो, तो व्रत क्यों करते हैं, मतलब क्या रीज़न है इसके पीछे?
व्रत करने के दो रीजन हैं। पहला तो व्रत का अर्थ होता है, व्रत का अर्थ ये नहीं होता कि आप कुछ खाओ मत, व्रत का अर्थ होता है प्रतिज्ञा। मैंने इसकी व्याख्या कथा में कई बार की है। संकल्प, आज से मैं संकल्प लेता हूं कि मैं झूठ नहीं बोलूंगा, इसका नाम है व्रत। आज से मैं किसी का दिल नहीं दुखाऊंगा, इसका नाम है व्रत। आज से मैं अपने माँ-बाप की सदा सेवा करूंगा, इसका नाम है व्रत। व्रत हम एकादशी का जो हिंदू लोग हैं, हम हिंदू लोग एकादशी का व्रत इसलिए करते हैं, महीने में दो दिन पेट को भी थोड़ा सा खाली रखना चाहिए। डॉक्टर ये भी कहते हैं कि एक दिन आप नहीं खाएंगे तो पूरा पेट साफ हो जाएगा। तो साइंटिफिक तो ये है कि आप एक दिन कुछ ना खाएं, पर फिर भी खाने का मन है तो फल खाएं, क्योंकि रोज दाल चावल रोटी खाते हैं तो हमारे यहाँ कहते हैं फलाहार। फलाहार मतलब फल में भी जो तत्व पाए जाते हैं, प्रोटीन, विटामिन इत्यादि, वो हमें हफ्ते में पंद्रह दिन में एक दिन मिलता रहेगा। तो आप फलाहार करें तो आप उसके द्वारा प्राप्त कर लें, तो आप स्वस्थ रहें। कुल मिला के व्रत का ये अर्थ है। दूसरा, भगवान के चिंतन में इतने खो जाएं कि पता ही ना चले कि आज हम खाए हैं कि नहीं। उस दिन हफ्ते एकादशी मतलब पंद्रह दिन में एक दिन, चौदह दिन खूब काम करो, घर का, परिवार का, फैक्ट्री, दुकान, बिजनेस का, पर एक दिन भगवान को समय देकर भगवान की सेवा में लगो। इसलिए एकादशी हम हिंदुओं का त्योहार है जो कि हर महीने में दो बार आता है।
तो इ-, इसी में मैं इंक्लूड करना चाहूँगा, मतलब मैंने भी ऐसे कहा था कि भगवान में खो जाओ, जो भी आपने बताया वही रीज़न मैंने बताया था। तो उन्होंने कहा तो भूखे रहने की जरूरत क्या है, हम तो भगवान में विश्वास रखते हैं, सब कुछ है।
देखो, अपनी अपनी श्रद्धा है। मैं आपके लिए भूखा रहूं, भगवान के लिए भूखा, लोगों को इसमें कमेंट नहीं करना चाहिए कि आपकी आज तक किसी मुसलमान से पूछा कि तुम नमाज पढ़ने क्यों जाते हो। हिंदू इतने रास्ता भटक गए हैं अपने, वो हिंदुओं से सवाल करते हैं आप व्रत क्यों कर, खुद तो करता नहीं है नालायक, और आप करते हैं तो आप, कोई क्रिश्चियन आज तक ये नहीं बोला क्रिश्चियन से कि आप चर्च क्यों जाते हैं, कोई नहीं बोला कि आप मदरसा क्यों जाते हैं मुसलमान, लेकिन हिंदू पता नहीं इनको अक्कल कब आएगी।
तो हम ऐसे केस में क्या करें, मतलब उनको छोड़ दें कि भाई रहने दो कोई बात नहीं?
उनको समझा सको तो समझा लो, नहीं बोलो कथा सुनो महाराज जी समझाएंगे आपको, कथा सुनो अपने आप उत्तर मिलेगा।
Doctor Zakir Naik रमज़ानुल मुबारक के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहते हैं कि माह सय्याम में ऐसी बड़ी पंद्रह गलतियां हैं जो हम अक्सर रोज़ा रखने के बाद कर देते हैं। डॉक्टर zakir naik उन पंद्रह गलतियों की वजह, हम ऐसा क्यों करते हैं और उसका हल बताते हैं। तो दोस्तों आइए आज की वीडियो की जानिब बढ़ते हैं और जानते हैं कि माह सय्याम में हम पूरा दिन भूखा प्यासा रहने के बावजूद ऐसी कौन सी बड़ी पंद्रह गलतियां कर देते हैं जिसकी वजह से हमारा रोज़ा खुदा न खास्ता कबूलियत से महरूम रह जाता है। और डॉक्टर zakir naik इस हवाले से क्या कहते हैं। डॉक्टर zakir naik ने कहा कि सबसे बड़ी और पहली गलती जो कि बहुत से मुसलमान कर देते हैं वो ये है कि हम रोज़ा रखते वक्त नीयत नहीं करते। बहुत से लोग ये समझते हैं कि अरबी ज़बान में कहे गए ये अल्फाज सिर्फ नीयत करने के लिए हैं, अगर हमारी दिल से नीयत है तो हमारा रोज़ा शुरू हो जाएगा, जबकि दरअसल ऐसा नहीं है। रोज़ा रखने की जो नीयत है वो अपने मुंह से कलमात अदा करना होंगे। लिहाजा जब तक कोई शख्स रोज़ा रखने की नीयत करते हुए ये कलिमात वबी सौमी गदिन नवैतु मिन शहरि रमज़ान अदा ना करे, उसका रोज़ा शुरू नहीं हो सकता। लिहाजा रोज़ा रखने के साथ साथ रोज़ा रखने की नीयत करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों दूसरी गलती बहुत अहम है। आमतौर पर जनूबी एशिया बिलखुसूस पाकिस्तान और भारत में बसने वाले लोग ऐसी गलतियां करते हैं। हमने देखा है कि हम अक्सर ऐसा करते हैं कि जब रोज़ा शुरू होता है, सहरी का वक्त जारी होता है, हम सहरी कर रहे होते हैं और अचानक से मस्जिद से आज़ान की आवाज़ आने लगे तो हम ये समझते हैं और आमतौर पर यह कहा जाता है कि जब तक आज़ान ख़त्म नहीं हो जाती तब तक सहरी खाई जा सकती है, लेकिन दरअसल ऐसा नहीं है। डॉक्टर zakir naik ने इस हवाले से कहा कि रोज़ा रखने और सहरी का वक्त उस वक्त ख़त्म हो जाता है जब सुबह का सूरज तुलू होने लगता है और आज़ान जो ही शुरू की जाती है, आज़ान शुरू करने का वक्त ही वो है जब सूरज के तुलू का वक्त हो जाता है। जो ही सूरज तुलू होने लगता है, सुबह शुरू होने लगती है, रात ढलने लगती है, तो आज़ान के पहले कलमात कह दिए जाते हैं। लिहाजा जो ही आज़ान शुरू हो, रोज़ा रखने और सहरी का वक्त ख़त्म हो जाता है। हम बहुत से लोग ये गलती करते हैं और समझते हैं कि जब तक आज़ान ख़त्म नहीं हो जाती, तकरीबन दो मिनट या तीन मिनट हमें आज़ान के लिए मिल जाएंगे, हम उसे इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं और उसमें भी खाते पीते रहते हैं। बहुत से लोग इस दौरान दांत ब्रश करना या अपनी कोई दवाई लेना, कुछ तंबाकू नोश हजरात सिगरेट पीना या ऐसे काम इसी दौरान निपटाते हैं जो कि गलत है। जो ही आज़ान शुरू होती है, सहरी का वक्त ख़त्म हो जाता है। डॉक्टर zakir naik ने कहा कि बहुत से लोग तीसरी बड़ी अहम गलती ये करते हैं कि वो ज़कात और फितराना देने में ताख़ीर कर देते हैं।
आमतौर पर लोग ये समझते हैं कि फितराना देने में वक्त गुजर जाए तो ज़्यादा कबाहत नहीं, लेकिन अगर आप रमज़ान के रोज़े मुकम्मल होने के बाद यानी ईद के दिन या ईद के बाद फितराना अदा करते हैं तो वो फितराना नहीं होगा, वो एक आम खैरात तसव्वुर की जाएगी और उसमें फितराने का सवाब हरगिज़ नहीं मिल सकता। यहाँ तक कि जो तीन गलतियाँ आपको बताई गई हैं दोस्तों, ये वो तीन गलतियाँ हैं जिन्हें dr zakir naik ये समझते हैं कि ये सबसे ज़्यादा अहम गलतियाँ हैं जो अक्सर लोग करते हैं और इसे उन्होंने पहली कैटेगरी में रखना चाहा। अब बढ़ते हैं दूसरी कैटेगरी की जानिब। dr zakir naik ने कहा कि अगली बड़ी गलती हम ये करते हैं कि हम सहरी का वक्त का तयन नहीं करते। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम रात को ही ज़्यादा सा खाना खा लेते हैं और ये समझते हैं कि वही सहरी है। सहर के वक्त उठकर कोई खजूर या पानी पीकर हम ये तसव्वुर कर लेते हैं और नियत करने के बाद हम रोज़ा रख लेते हैं। dr zakir naik ने कहा कि ऐसा बिल्कुल भी मुनासिब नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सहरी करने में ताख़ीर करो जिस हद तक मुमकिन हो, यहाँ तक कि सुबह का आगाज़ होने लगे। इसी तरह से एक और अहम गलती यह है जो कि आम तौर पर पाकिस्तान में कम की जाती है, लेकिन ख़वातीन अक्सर ये गलती कर देती हैं कि वो किचन में काम करते हुए रोज़ा इफ्तार करने में देर कर देती हैं। ये भी मुनासिब नहीं है। रोज़ा इफ्तार करने का जो वक्त है उसी वक्त पर रोज़ा इफ्तार कर लेना चाहिए। dr zakir naik ने इस मौके पर यह भी कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो लोग बेहतर हैं जो इफ्तार करने में जल्दी करते हैं। dr zakir naik ने कहा कि एक और बड़ी और अहम गलती हम ये करते हैं कि हम इफ्तार में बहुत ज़्यादा खाना खा लेते हैं। दरअसल ज़्यादा खाना खाना कुछ मुनासिब नहीं, मजहबी लिहाज से भी अच्छा नहीं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि भूख रख कर खाओ, लिहाजा हद से ज़्यादा ना खाओ। लेकिन हमारे यहाँ बहुत से लोग ऐसा करते हैं कि इफ्तार के वक्त खाना, फिर ईशा की नमाज के बाद खाना, फिर उसके बाद फिर खाना और सहरी तक वो वक्फे वक्फे से खाते ही रहते हैं। ये आपकी सेहत के लिए भी अच्छा नहीं और मजहबी लिहाज से भी ये कुछ ज़्यादा बेहतर अमल नहीं है। एक और अहम मसला ये है कि हम में से बहुत से लोग ये समझते हैं और कहा जाता है कि तरावीह फ़र्ज़ नहीं, ये सुन्नत है। dr zakir naik ने कहा कि जी हाँ, ऐसा ही है, नमाज तरावीह फ़र्ज़ नहीं है, ये सुन्नत है। लेकिन बहुत से लोग इसको सुन्नत समझकर छोड़ना बहुत आसान समझ लेते हैं। या बहुत से लोग आठ तरावीह पढ़ने के बाद मसाजिद से घरों को चले जाते हैं, ये भी मुनासिब नहीं है। सुन्नत पर अमल करने से अल्लाह आपको सवाब देता है। हाँ, किसी मजबूरी की वजह से तरावीह छोड़ना पड़ जाए तो छोड़ी जा सकती है, कोई गुनाह नहीं मिलेगा। लेकिन एक सुन्नत पर अमल करना और नमाज तरावीह अदा करना बहुत ज़रूरी है। बेशक अल्लाह इसका अजर देता है। dr zakir naik ने इस मौके पर एक और इंतहाई अहम गलती की जानिब इशारा फरमाया जो कि हम में से अक्सर उलमा और अक्सर इमाम मस्जिद कर देते हैं। दोस्तों, वो ये है कि हम तरावीह की नमाज की अदायगी के दौरान बहुत तेज़ तेज़ कुरान पाक की आयात की तिलावत करते हैं ताकि हम जल्द अज जल्द कुरान पाक मुकम्मल कर लें या लोग थक ना जाएं।
डॉक्टर zakir naik ने कहा कि ऐसा भी मुनासिब नहीं है। नमाज तरावीह की जितनी रफ्तार है, जिस तरह से कुरान पाक की तलावत आम नमाज में की जाती है, कोशिश ये होनी चाहिए कि उसी रफ्तार से तलावत कलाम पाक किया जाए ताकि वो लोगों के दिलों में उतरता चला जाए। डॉक्टर zakir naik ने बताया कि नौवीं इंपॉर्टेंट और अहम गलती हम ये कर देते हैं कि एतकाफ़ में तो बैठ जाते हैं, लेकिन दोस्तों के साथ मिलना जुलना जारी रहता है। मसाजिद में आने वाले लोगों से मुलाकात हो जाती है, साथ वाले मुतक़िफ़ीन से मुलाकात हो जाती है और बेशतर वक्त उनसे मुलाकात में ही गुजर जाता है, लेकिन अल्लाह की इबादत को वक्त नहीं दिया जा सकता, ये भी मुनासिब नहीं है। डॉक्टर zakir naik ने बताया कि एक और अहम गलती हम ये कर देते हैं कि हम ये समझते हैं कि लैलतुल कद्र की रात सत्ताईसवीं रमज़ान को होती है और बहुत से मुसलमान ऐसा करते हैं कि सिर्फ सत्ताईसवीं शब को ही लैलतुल कद्र समझते हुए इबादत करते हैं और अल्लाह से अपने गुनाहों की तौबा मांगते हैं, लेकिन ऐसा मुनासिब नहीं है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे की तमाम ताक रातों में से कोई भी रात लैलतुल कद्र हो सकती है और उस रात को तलाश करो। ताक रातों से मुराद इक्कीसवां रोज़ा या इक्कीसवीं शब, इसी तरह से तेईसवीं शब, पच्चीसवीं, सत्ताईसवीं या उनतीसवें रोज़े को ताक रात को तलाश किया जा सकता है और उनमें से कोई एक रात लैलतुल कद्र होगी। डॉक्टर zakir naik ने कहा कि एक और बड़ी और अहम गलती हम ये कर देते हैं कि हम रमज़ानुल मुबारक में पांच फ़र्ज़ नमाजें तो अदा कर लेते हैं और उसके बाद का बाकी वक्त हम सोने में या किसी और ऐसे काम में गुजार देते हैं जिससे रोज़े का वक्त गुजारने में हमें मदद मिल सके। दरअसल ये करना मुनासिब नहीं है। डॉक्टर zakir naik ने कहा कि ये बहुत अहम है कि आप पांच फ़र्ज़ नमाजें अदा करें और उसके साथ साथ नफली इबादत को भी अपनी रूटीन का हिस्सा बनाएं। अल्लाह ताला का जिक्र करें, तिलावत कलाम पाक करें और अच्छे काम करें ताकि आपके रोज़ा मुकम्मल हो और अल्लाह आपको उसका अजर दे। लिहाजा बहुत से लोग सो कर रोज़ा गुजार देते हैं, ये मुनासिब नहीं। डॉक्टर zakir naik ने कहा कि बहुत से लोग ये भी गलती करते हैं कि वो तिलावत कलाम पाक नहीं पढ़ते, जो कि उनके लिए अच्छा नहीं। जो ही वक्त मिले माह सय्याम में कुरान पाक की तिलावत कसरत से की जाए। और दोस्तों, उसके बाद डॉक्टर zakir naik ने एक ऐसी गलती की जानिब इशारा किया जो हम में से तकरीबन सभी अफराद कर देते हैं, और वो ये है कि हम रोज़ा तो रख लेते हैं, ना ही हम नमाज अदा करते हैं, ना ही कोई अच्छा काम करते हैं और अपनी ज़िंदगी बिल्कुल उसी तरह जी रहे होते हैं जैसे हम रमज़ान से पहले जी रहे थे। आम दिनों की ज़िंदगी के मुताबिक ही ये ज़िंदगी जीते हैं, बस फ़र्क इतना होता है कि अब हम सहरी और इफ्तार कर लेते हैं और बाकी ज़िंदगी वैसी ही रखते हैं। उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल भी मुनासिब नहीं, जैसे कि कुरान पाक में भी है कि ए ईमान वालो, रोज़े रखो जैसे तुम पर फ़र्ज़ किए गए। वहीं ये भी कहा गया है, तुम में से जो शख्स रोज़ा रखे, दिन भर भूखा प्यासा रहे, मगर वो बुरे काम ना छोड़े, उसने झूठ बोला, उसने गाली दी, अल्लाह को याद ना किया, तो उसका रोज़ा किसी काम का नहीं। बिलाशुबा वो शख्स पूरा दिन गैर ज़रूरी तौर पर भूखा रहा और उसके भूखा रहने का कोई फ़ायदा नहीं।
बिल्कुल, क्योंकि ये तो आप भी
सो गाइस, इस वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग तो सबसे पहले बात कर लेते हैं पंडित जी की। तो पंडित जी को जो रिप्लाई, जो सवाल किया था भाई, वो हिंदू भाई किया था, और कोई उससे बोल रहा था कि आप फास्टिंग क्यों करते हो, तो वहाँ पे क्रिश्चियन कहाँ से आ गया, मुसलमान कहाँ से आ गए, ठीक है। तो उनको पंडित जी को अपना रिप्लाई देना था कि यार फास्ट करने से क्या फ़ायदे होते हैं, ठीक है, या कहाँ पे लिखा है अपने धर्म में, ये सब चीज़ों को बताना चाहिए। जैसे कि मुसलमान बताते हैं, जैसे कि उनके कुरान शरीफ में लिखा हुआ है जो फ़र्ज़ है ना कि रोज़ा आपको करना है, ठीक है, रखना है, जिससे बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं, आपकी बहुत सारी बीमारियां कटती है, ठीक है, साइंस भी इसे प्रूफ करते हैं, तो ये चीज़ बहुत अच्छे लगता है।
और जैसे डॉक्टर zakir naik सर ने बताया, तो इससे ये पता चलता है कि रमज़ान और रोज़ा ऐसा है कि अपनी लाइफ को आपको सिस्टमेटिक तरीके से चीज़ें जो भी है उसमें आपको भगवान को भी याद करना है और जो भी आपके नॉर्मल जो दिनचर्या होती है, जो काम काज होते हैं उनको भी करना है।
हम्म।
तो ये है रमज़ान कि आपको टाइम से उठना है, जो खाना खाना है वो टाइम से करना है, हर चीज़ मतलब उसके बेनिफिट एक सिस्टमेटिक तरीके से चीज़ें होनी है।
हम्म। सिस्टमेटिक ढंग से। हम्म।
तो ये था वीडियो, आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, और अगर आप इस वीडियो पे न्यू होगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑल पे सेट कर लेना।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, लव you guys.